दोस्तो फैनली अभी अभी सुर्जी सर का मैसेज मेरे पास आ गया है जैसे कि आप ए स्कीन पर देखी रहे हैं सुर्जी सर अभी अभी मैसेज के माधियम से 32,177 बानों को खुसकवरी दी है आज सुर्जी कोट में हम लोग की केस की सुनवाई थी सुनवाई पूरी हो गई है तो चलिए इस वीडियो में सारी जनकारी वन वा वन करके डिटेल्स में बता रहे हैं क्या अगला डेट मिला है या केस खारिज हो गई है क्या हम लोग को जीत मिल चुकी है 32,137 बानों को मैसेज की मादियम से सुची सर क्या खुश खबरी दी है चलिए इस वीडियो में सारी जनकारी वन वा वन करके डिटेल्स में बता रहे हैं आप लोग वीडियो में बने रहे हैं तो दोस्तों देख लिजिए आवसक सुचना आप सभी को सुचित करते हुए बताना चाहता हूँ कि आज बहास हुई विपक्षी के वोकिल वीवी गिरी सर हम लोग के ओडर पे स्टे लेना बहुत चाहे लेकिन उसका जवाब अपने बिद्वान सोप्रीम कोट के सीनियर वोकिल जिन है इस बार रखा हूँ जिनका नाम है अमन लेकी सर उन्होंने मूह तोर जवाब दिया और जज़ साहम ने इंप्रेस हुए और साप बोले एस्टे नहीं दूँगा सरकार भी SLP की है उससे सुनेंगे और अगली बार केस को डिस्पोज करूँगा अगली केस की सुनवाई की तारिक दिसाइड होगी इसलिए हम लोग की जीत की ज़सा आमने साप कर दिये की मैं इस्टे नहीं दूँगा अब फैनल अगली सुनवाई करूँगा और केस को डिस्पोज करूँगा तो सातियों आज अपने सुप्रिम कोट के विद्वान सिनियर ओकी अमन लेकी सार ने अपनी करिस्मा दिखा दिये कि अब अपने ओडर पे जज़ साहब एक्ष्टे नहीं दे सकते हैं साप हो गया अगली डेट में फाइनल बहस होगी केस खारीज होगी सरकार को सुनने के बाद सातियों में अपने सिनियर ओकी अमन लेकी सार और समान बर्दन गोतम सार की पिक्चर बेज रहा हूँ दन्यवाद सोजीत कोमार सेउत मंतरी देखिए अभी अभी सर का मेसेज है चलिए पिक्चर दिखा देते हैं देखिए हमारे बबर सेर कितना खोस है समान बर्दन गोतम सार और यहीं अमन लेकी सार है अपना करिस्मा यहीं सर दिखाए है और ज़स साफ मना कर दिये है जिस केस में हम आपको एश्चे नहीं देंगे और अभी लाइब आते हैं पूरे किलियर बताने वाले हैं इसलिए सभी लोग लाइब आना नहीं बूलिएगा थैंक्यू